नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं 23 दिसंबर की सबसे बड़ी खबर के बारे में, जो कि है रीट एग्जाम 2020 को लेकर। दोस्तों, bstc वालों के लिए बड़ी खबर रहने वाली है और उपेंद्र यादव का बड़ा बयान सामने आया है कि फिर से भर्ती जो है कोर्ट में जा सकती है। दोस्तों, bstc वालों के लिए क्या खबर है, इस पूरे वीडियो में बात करने वाले हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो लाल बटन दबाकर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल पर रीट के लिए मॉडल टेस्ट पेपर चलाए जा रहे हैं, उनसे आप ज़रूर जुड़िए। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इस वीडियो में कि उपेंद्र यादव का क्या बयान सामने आया है और क्या Latest News आई है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि रीट भर्ती से पहले खड़ा हुआ विवाद, 3 लाख bstc धारी विरोध में उतरे, शिक्षा मंत्री के बयान के बाद नया मामला फिर से अटकने की है संभावना। दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर रीट बेरोजगार एकीकृत महासंघ के प्रवक्ता उपेंद्र यादव ने कहा है कि यह भर्ती फिर से लंबे समय तक अटकने की संभावना बन सकती है, इसलिए सरकार को चाहिए कि bstc और बीएड डिग्रीधारियों को राह देते हुए बेरोजगारों के हित में जल्दी फैसला लें। वहीं 12वीं पास स्तर पर bstc करने वाले अभ्यर्थियों के परेशानी से जूझ रहे हैं। bstc डिग्रीधारियों का कहना है कि bstc करने वाले अभ्यर्थियों के पास सिर्फ लेवल प्रथम का ही एक रास्ता है जिसमें वे नौकरी लग सकते हैं। ये आज के अखबार की खबर है। दोस्तों, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बीते वर्ष 2019 को 31,000 पदों पर अध्यापक पात्रता परीक्षा की घोषणा की थी। रीट परीक्षा के आयोजन के लिए 2 सितंबर की डेट भी घोषित की थी, लेकिन करीब 7 महीने का समय बीतने के बाद भी अभी तक न तो भर्ती का पैटर्न जारी हो पाया है और न ही भर्ती की विज्ञप्ति आई है। वहीं अब इस रीट शिक्षक भर्ती में शिक्षा मंत्री के बयान के बाद एक नया विवाद भी शुरू हो गया है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि bstc जो है, bstc वालों के लिए प्रथम लेवल में जो है मौका रहता है और अब की बार शिक्षा मंत्री ने बताया कि बीएड डिग्रीधारियों को भी bstc में एग्ज़ाम देने का मौका मिलेगा। तो दोस्तों, bstc फर्स्ट लेवल वालों ने इस पर विरोध जताया है और उपेंद्र यादव का यहाँ पर ट्वीट आया है, बयान आया है कि ये भर्ती इस विवाद के चलते फिर से कोर्ट में जाने की भी संभावना बढ़ गई है, इसलिए जल्द ही सरकार को कोई बेरोजगारों के हित में फैसला ले लेना चाहिए। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है कि बीएड वालों को क्या प्रथम लेवल में भी शामिल करना चाहिए? आप अपनी राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करें ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंचे। मिलते हैं लेटेस्ट वीडियो में नई न्यूज़ के साथ में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, thank you.